नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस YouTube चैनल पर। आज इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं हेरनवा इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के आईपीओ की लिस्टिंग के बारे में। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए, हेरनवा इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड का जो आईपीओ है वो आज मार्केट में लिस्ट हो गया और जैसे कि कल हमने बात किया था कि ये आईपीओ करीब नौ साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास लिस्ट होने की संभावना है, लगभग उसी रेट पर ये लिस्ट होता हुआ नजर आया। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी लिस्टिंग करीब नौ सौ रुपये के आसपास हुई और उसके बाद दो मिनट के अंदर ही ये करीब नौ सौ तीस रुपये के लेवल पर पहुंच गया। उसके बाद इसमें ज़बरदस्त बिकवाली देखने को मिली और ये करीब आकर आठ सौ पच्चीस रुपये के आसपास रुक गया, यानी कि अपनी लिस्टिंग प्राइस से करीब सौ रुपये ये आईपीओ नीचे आ गया। आप देख सकते हैं करीब करीब एक दो घंटे में ही ये नीचे आ गया। उसके बाद इसने आठ सौ पच्चीस रुपये के आसपास सपोर्ट लेकर थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश की और ये लगातार वहीं पर फ्लक्चुएट करके थोड़ा सा नीचे आया और उसके बाद इसमें और नीचे के लेवल आपको देखने को मिले। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो लेवल है, यहाँ पर ये वाला जो लेवल है करीब करीब जो है आठ सौ पच्चीस रुपये के आसपास है, ठीक है, आठ सौ पच्चीस और आठ सौ सत्रह रुपये के आसपास करीब करीब वहीं से इसने फिर से एक बार सपोर्ट लिया था। आप देख सकते हैं यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर लिया और यहाँ पर ये नीचे आ गया और यहाँ पर फिर ये रेजिस्टेंस बन गया और उसके बाद फिर ये आठ सौ रुपये तक आया। अब देखिए, मैंने आपको कल सीधा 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 बताया था कि आपको इस आईपीओ में जहाँ पर ये लिस्ट हो वहाँ पर हम, हमने एक एग्जांपल भी लिया था कि भाई नौ सौ रुपये पर अगर ये लिस्ट होता है तो आठ सौ सत्तर रुपये का आपको स्टॉप लॉस लगाना है, वो अगर रेट होता है तो that's all आपका प्रॉफिट बुक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ये नौ सौ तीस रुपये पर लिस्ट हुआ था। जैसे कि मान लीजिए कि हम यहाँ पर मानते हैं कि नौ सौ रुपये पर ही ये लिस्ट हुआ था, ठीक है। अगर आप इसमें आठ सौ सत्तर रुपये का स्टॉप लॉस लगाते और मैंने आपको बोला था कि ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना है, तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ये कहाँ तक गया था, नौ सौ तीस रुपये के आसपास तक गया था। अब ये नौ सौ रुपये तक आता तो ये बिक जाता, क्योंकि नौ सौ और नौ सौ तीस रुपये में तीस रुपये का डिफरेंस है, तो आपका नौ सौ तीस रुपये के आसपास ये सेल हो जाता, यानी कि आपका प्रॉफिट नौ सौ रुपये के आसपास बुक हो जाता, ठीक है। अब आपने स्टॉप लॉस नहीं लगाया। देखिए, मैंने आप यहाँ पर एक वो डाला था, लोगों से मंगाए थे सजेशन कि आपने कितने पर बेचा है, तो लोगों ने बीस प्रतिशत लोग ऐसे हैं करीब जिन्होंने इस आईपीओ को अभी तक बेचा नहीं है लास्ट लास्ट तक, तो वो अपने होल्ड करके बैठे हैं। तो होल्ड करने से देखिए आप क्या मतलब है, जब आपको सौ रुपये का लॉस, यहाँ पर मैं लॉस ही मानूंगा इसको, क्योंकि ये जो share है ऊपर गया था और नीचे आ गया, अब फाइनली बात आती है कि आपको इस आईपीओ में करना क्या है। इस आईपीओ में अगर कल परसों जब भी मार्केट ओपन होता है और इसमें आपको क्या करना है, देखिए सीधा सीधा सिंपल सिंपल बात है कि ये जो आईपीओ है अभी नया नया मार्केट में लिस्ट हुआ है, इसके ऊपर जाने की या नीचे जाने की प्रिडिक्शन करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। कंपनी को अगर देखें, कंपनी के लिहाज से ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बेहतरीन share है, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप चार्ट को देखकर ये पता लगाना चाहो कि ये share ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा तो बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि डेटा यहाँ पर बहुत ही लिमिटेड है। और यहाँ पर मैंने दो मिनट का चार्ट लगाया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर लिमिटेड डेटा है। तो अगर मैं यहाँ पर इस चार्ट को एनालिसिस करूँ तो यहाँ पर आपको साफ-साफ दिख रहा है कि एक पॉइंट है आठ सौ पच्चीस रुपये का, ठीक है, आठ सौ पच्चीस रुपये के आसपास जब ये share आया है तो यहाँ पर नीचे जाने में भी इसको दिक्कत हुई। देखिए एक बार, दो बार और यहाँ पर तीन चार बार ये यहाँ तक आया, उसके बाद ऊपर गया, ठीक है, आठ सौ पच्चीस रुपये से। उसके बाद जब ये आठ सौ पच्चीस रुपये के नीचे आ गया तो ये रेजिस्टेंस का काम भी करने लगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर गया और यहीं पर रुक गया। तो आपको एक बात समझने वाली बात है यहाँ पर कि आठ सौ पच्चीस जो रुपये का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपको आगे देखिए, अगर आपको ये लॉट हुआ था आईपीओ तो आपको देखिए क्या करना है, एक स्टॉप लॉस तो ज़रूर लगाना है, क्योंकि मान लीजिए कल के दिन अगर ये आईपीओ दो तीन दिन में यहाँ पर ये बहुत नीचे गया, साढ़े सात सौ रुपये के आसपास तक गया, तब आप क्या करेंगे? तो एटलीस्ट अगर आप इसमें अपना जो प्रॉफिट है अभी बुक कर लें, उसके बाद नीचे जाएगा तो फिर खरीद लीजिएगा। मान लीजिए किसी ने नौ सौ रुपये पर बेच दिया होगा तो अभी उसको खरीदने में क्या प्रॉब्लम होगा, वो तो सौ रुपये का प्रॉफिट कमा चुका है ना, तो नीचे जितना जाएगा वो फिर से बाई कर लेगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैंने आपको कल यही बोला था कि आपको बेच देना है, उसके बाद नीचे आएगा तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हैं तो फिर से खरीद लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आपको यहाँ पर एक स्टॉप लॉस ज़रूर लगाना है, क्योंकि मार्केट में गिरावट है। आ, अगर हो सकता है कि सोमवार के दिन भी गिरावट हुई, आ, मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे गया और मार्केट के गिरावट के फ्लो में ये भी नीचे चला गया, तो आपका जो जितना बचा हुआ प्रॉफिट है वो भी आपका चला जाएगा। तो मेरी सिंपल सी राय है, आपको यहाँ पर एक आठ सौ रुपये पर इसने सपोर्ट लिया है तो आठ सौ रुपये के थोड़ा सा नीचे यानी सात सौ चौरानवे, सात सौ पंचानवे या सात सौ छियानवे रुपये के आसपास एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए। उसके बाद बैठे रहिए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लीजिए, ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट होगा, नीचे जाएगा तो आपका स्टॉप लॉस हिट होके आपका प्रॉफिट जो है बुक हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा आपको करना चाहिए, मेरी मेरी राय अगर आप मानेंगे। अगर आप इसको होल्ड करना चाहते हैं कि भाई मैं तो इसको दो तीन साल तक रखना चाहूँगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर दो चार रुपये की गिरावट या पचास सौ रुपये की गिरावट होती है, इससे मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तो आप रख लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जिसने यहाँ पर दस बीस या पंद्रह दिन के लिए यहाँ पर होल्ड किया हुआ है तो उसको मैटर करता है। अगर पचास रुपये गिरता है तो उसको बहुत बड़ा लॉस होगा, मैं ये मानूंगा। तो यहाँ पर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना चाहिए। स्टॉप लॉस अभी भी आठ सौ रुपये के आसपास आप लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया सात सौ छियानवे, सात सौ संतानवे जितना भी आप लगाना चाहें उतना आप लगा लीजिए। उसके बाद इसको होल्ड कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आपका सौ रुपये चला गया, बीस रुपये और सही, ठीक है। अगर ये बढ़ गया भगवान की कृपा से तो आपका प्रॉफिट तो बुक हो ही जाएगा। तो यहाँ पर आपको पच्चीस बीस पच्चीस रुपये का और रिस्क लेकर के थोड़ा सा नीचे स्टॉप लॉस लगाएं और उसके बाद इसको अपने पोर्टफोलियो में रखें। उसके बाद अगर ये बढ़ता है तो आपके प्राइस आने पर आप इसको बेच दें, अगर ये नीचे जाता है तो स्वतः ही आप ये कट जाएगा और आपका प्रॉफिट बुक हो जाएगा। ये सबसे सिंपल और सीधी स्ट्रेटजी है। और देखिए अगर जिस, जिस किसी को ये अभी ख़रीदना है, जिसका मन है कि भाई मैं इसको ख़रीदूँ क्या, तो इसको अभी ना खरीदो, अभी दो चार दिन वेट करो। मुझे लगता है कि ये नीचे जाना चाहिए, थोड़ा सा और नीचे जाएगा, आठ सौ रुपये के नीचे जाएगा। जब भी आपको ये निचले लेवल पर मिले आपको इसको खरीद लेना है, क्योंकि ये share ऐसा भी नहीं है कि ये दिनों दिन दिन रात ऊपर चला जाएगा, मतलब देखते ही देखते हज़ार दो हज़ार रुपये हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है। ये रुक के जाएगा, थोड़ा सा रुकेगा, उसके बाद ये धीरे धीरे जाएगा। तो हो सकता है ये नीचे जाने की कोशिश भी करे, तो आपको जब ये निचले स्तरों पर मिले तब आपको इसको खरीद लेना है। जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करना है कि भाई मैं इसको अभी खरीदूंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए सिंपल मैं कंक्लूड करता हूँ, जिसके पास ये आईपीओ है, जिसने नहीं बेचा है, उसको आईपीओ इस share में थोड़ा सा स्टॉप लॉस लगाना है सात सौ छियानवे रुपये के आसपास, क्योंकि देखिए यहाँ पर सपोर्ट लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक स्टॉप लॉस लगाना है और इसको आराम से बैठकर देखते रहना है, ठीक है। अगर ऊपर जाता है तो आपको फ़ायदा है, फ़ायदा ही फ़ायदा है, नीचे जाता है तो भी आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और आपको वैसे भी तो प्रॉफिट हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। जो नए खरीदना चाहते हैं वो थोड़ा सा निचले लेवल का इंतजार करें और नीचे जैसे ही मिलता है आपको साढ़े सात सौ रुपये के आसपास या उसके नीचे, तो आपको यहाँ पर बाई करना है। मुझे लगता है ये थोड़ा सा नीचे जाने की कोशिश करेगा और नीचे जाएगा, तो आपको यहाँ पर निचले लेवल पर अगर मिलता है तो आपको वहाँ पर इसको बाई करना है। अगर बात करें जिसने बेच दिया है उसका तो भाई प्रॉफिट बुक हो ही गया है, तो उसको कोई दिक्कत ही नहीं है। बाकी जब एक दो दिन हो जान दो, एक आध हफ्ते में फिर इसको रिवाइज़ करेंगे कि किस तरीके से ये परफॉर्म कर रहा है, उसके बाद आगे की स्ट्रेटजी बनाएंगे। जो लॉन्ग टर्म वाले हैं वो तो रखे ही रहें, कोई दिक्कत नहीं है, उनको सौ दो सौ रुपये के मूवमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उनने बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए लगाया होगा, शायद एक दो साल के लिए, तो वो बेफिक्र होकर बैठे हैं, ठीक है। तो I think जो मैंने बताया आपको वो आप फॉलो करेंगे। कल आपने फॉलो किया होता तो नौ सौ रुपये पे आपने share को बेचा होता, ठीक है। आप रेगुलरली हमारे वीडियोस को देखते हैं, मैं आपको सीधा सिंपल बताता हूँ, कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, ठीक है ना। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक और share ज़रूर करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।